अभ्यास देखेंगी राश्पती द्रापदी मुर्मू और राश्पती द्रापदी मुर्मू के साथ ही राजपाल और मुख्य मंत्री भी मौजूद रहेंगे तो बड़ी खबर, बड़ी जानकारी जैसलमेर का आज दौरा राशपती दरौपधी मुर्मू का और बस अब कुछी देरबाद जैसलमेर में राशपती दरौपधी मुर्मू पहुँचेंगी पोकरन फाइरिंग रेंज में ये युद्ध अभ्यास होगा जो कि राशपती देखेंगी द्रापदी मुर्मू और राशपती के साथ साथ राजपाल और मुख्यमंत्री यान राजपाल कल राजमिश और मुख्यमंत्री भजानलाल शर्मा भी इस दौरान मौजूद रहेंग कोटा के नए ग्रीन फील एरपोर्ट का सपना जल साकार होगा बीजेपी के सब्ता समालने के साथ ही एरपोर्ट की फाइल ने रफ्तार पकड़ दिया इसको लेकर लोगस्वा स्पीकर ओमिरला ने कोटा के लोगों से एरपोर्ट को लेकर वादा हुआ है स्पीकर ओमिरला के प्रयास्वन से अब ग्रीन फील एरपोर्ट की एक बाधा दूर हो गई है पावर ग्रिड कॉर्परेशन की लाइन शिफ्टिंग को लेकर चल रही परिशानी दूर हो गई है राजसरकार ने 49.9 करोड रुपे जमा करने की स्वीक्रिती जारी करती है ठेका कर्मियों ने MBS अस्पताल की नई बिल्डिंग के बाहर नारेबाजी का प्रदर्शन किया और आक्रोष जिता है ठेका कर्मियों के कारेबहिशकार से व्यवस्ताएं बिगड़ने लगी है दवा काउंटर पर मरीजों और उनके परिजनों की लंबी कतारी लगी उसे चल रहा है लेकि नहीं बिदा कुछ भी नहीं है उदैपूर शेहर विधायक ताराचन जैन स्मार्ट सिटी के कारेओं के तहट आयर नदी में हुरे कारेओं का जायजा लेने के लिए पहुँचे इस दोरान उन्होंने आयर नदी में लंबे समय से हुरे अवैद अतिकर्वन को लेकर अफसरों को लतार लगाई विधायक ताराचन जैन ने अधिकारी उपर ब्रश्टा चार के गंभी रारूप भी लगाए उन्होंने कहा कि आयर नदी के अंदर किसी भी सूरत में अवैद अतिकर्वन ब्रदाश नहीं किया जाएगा फिलहाल आयर नदी के कारे को कुछ समय के लिए रोग दिया गया है पिछले पांसार दिनों से यह सिगाय दायरी थी कि नदी पेटे के अंदर कई लोगों ने कपजे कर लिए स्मार्ट सिटी के ता जो नदी का स्वरूप बनना चीए उसके अंदर आतार सहीते का लाव उटा कर और हमारे अधिकर्यों कि मिली बगत से यह सब दो बिलकु जान नहीं है मैं प्रियास करूँगा काद महापाओर साब से बात करूँगा कलेक्ड साब से बाइद करूँगा और हारो संबंदित अधिकरी आया है उनको यह का बई जान ददी का पुराने वर्सों पहले जो नदी को चिनित की गई है वहीं पर यह बाउन्डरी वाल बने और अब ये खबर अजमेर से जहां रामगन थाने में एक लाग पच्छतर हजार रुपे की आउनलाइन ठगी का मामला सामने आया पीडित ने बैंक डीटेल और इन जानकारिया साजा की थी जिसके बाद खाते से रकम गायब हो गई रामगन थाना पुलिस मामले की तफ्तीश में कमाई की बात गई इसे लेकर कुछ पैसे जमा करने के लिए बैंक डीटेल और अन्यजानकारिया भी ली गई जिसे उन्होंने दे दिया कुछ दिन बाद ही उनके खाते से एक लाग पच्छतर हजार रुपे निकाल लिए गए जब उन्होंने बैंक से जानकारी ली तो सामन में आया कि उनके साथ ओनलाइन धोकादरी हो गई है पीडितने संबन में रामगंज थाने में शिकायत दर्ज कराई है पोलिस मामले की जहांच में जूटी हुई है जो कह रहा था कि मेरे वाटसब नंबर पर कोई इमोजन ग्लोबल से प्रोड़क्ट एड़ करने का मेसेज आया और इसमें आप गुरूप जोड़ो गुरूप से कुछ पैसे लाप लगाओ हम उसको आपको पैसे देंगे तो इसने को पहले सुरू सुरू में पांचे एक ज प्रताबगर में दो दिन पहले पुलिस पर फाइरिंग करके फरार हुए बदमाश की तलाश में पुलिस ने आज सुभा अखेपुर गाओं में दबिश दी है और मादक पदार्थ और हथियार तसकरी के मामले में कुख्यात इस गाओं के तार कई कई बड़ी आपरादिक वारदातों से इस कुख्यात के तार जुड़े हो सकते हैं एस पी अमित कुमार के इंदर देशर में पुलिस के 200 से जादा जवान और अधिकारी इस अभियान में शामिल है देविल्दी गाओं में दो दिन पहले फाइरिंग के आरोपी भईयू ला का है कि इन घरों से बड़ी मात्रा में मादत पदारत और हत्यारों की खेप मिल सकती है इधर विक्सित भारत संकल ब्यातर की समीक्षा को लेकर कलेक्टर कक्ष में बैठक आयोजन किया गया इस बैठक में करॉली धॉलपूर के सांस है दॉक्टर मनोज राजोरिया करॉली विधायक दरशन सिंग समेथ कई लोगों ने समीक्षा में भाग लिया इस दौरान कलेक्टर स्पी जलाय परिशत सीओ समेथ अधिकारियों से लाभारतियों योजना के लाब और पात्रों के रेजिस्ट्रेशन पर चर्चा की गई सांसर ने बताये कि 16 दिसम्मर से 26 जन्वरी तक विक्सित भारत संकल प्यात्रा का योजन किया जा रहा है इसी के साथ ही केंद सरकार द्वारा चलाई जारी विभर ने योजनाओं की जानकारी भी दी प्रबाव शाली डंग से क्या जा सकता है बीजेपी की आज दिल्ली में दूसरा दिन है जब बैठक हो रही है और ये बैठक जो चल रही है इसमें ग्री मंत्री अमित शाह भी शामिल हुए है इस मीटिंग में सोशल मीडिया नमो एप विस्तारग युजडा पर प्रेजन्टेशन दी गई है पांच राज्यों के विधान सबाच चुनावों पर अध्यक्षों ने ब्यौरा दिया है किसान मोर्चा और युवा मोर्चा ने अपनी गतिवीदियों की भी जानकारी दी है प्रदेश अध्यक्ष यानि राजस्तान की प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और राजस्तान के ही प्रभारी अरुनु सिंग भी इस मीटिंग में मौझूद हैं राजधानी जैपर में पांच जनवरी से अठावन वी ओल इंडिया डी जी पी आई जी कॉन्फरेंस होगी और ये कॉन्फरेंस तीन दिन तक चलेगी इसमें केंद्रिय सुरक्ष एजनसियों के आलादिकारी शामिल होंगे इसमें पी एम केंद्रिय अग्री मंतरी भी होंगे शामिल जैपर में ओल इंडिया डी जी पी आई जी कॉन्फरेंस के तैयारियां शुरू हो गई हैं राजस्तान में नई सरकार बनने के बार पहला बड़ा आयोजन जनवरी में होने जा रहा है और हर साल आयोजन होने वाली डी जी पी कॉन्फरेंस की मेजवानी इस बार राजस्तान को मिली है पांच जनवरी से लेकर साथ जनवरी तक कॉन्फरेंस राजसान इंटरनाशनल सेंटर में होगी कॉन्फरेंस में शामिल होने के लिए पी ए मोदी फिर से जैपूर आ रहे हैं और इस बार वो जैपूर से देश को बड़ा संदेश देने वाले हैं प्रिधान मंतरी नरेंदर मोदी से पहले केंद्रे मंतरी अमित शाह के भी जैपूर आने का कारिक्रम प्रस्तावित है इनके साथ ही राष्ट्य सुरक्षा सलाकार अजीत दोभाल भी कॉन्फरेंस में शामिल होंगे एरपोर्ट से लेकर राजस्थान इंटरनेशनल सेंटर तक रूट को चमकाया जा रहा है केंद्रिये सुरक्षे एजेंसियों के कई अधिकारी भी कॉन्फरेंस में शामिल होंगे कॉन्फरेंस में साइबर अपराद, डेटा गवर्नेंस, आतंगबाद, विरोधी चुनोतिया, वामपन्ति उगरवाद, नैरकोटिक्स तसकरी से उभरते रुजान और जेल, सुधार समेत वेभिन मुद्नों पर चर्चा होगी All India DGP IG कॉन्फरेंस को लेकर जैपूर सजने सवरने लगा है जी हाँ हम बात कर रहे हैं 5-7 जनवरी के बीच में राजधानी जैपूर के अंदर होने वाली All India DGP IG जो कॉन्फरेंस है उसको लेकर कारण इस पस्ट है इस कॉन्फरेंस का जो उद्घाटन है प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी करेंगे ऐसे में आप देख सकते हैं राजस्तान इंटरनेशनल सेंटर के आसपास ये जो जहालाना का इलाका है इसे सजाना और सवारने का जो काम है देश भर में राम मंदर को लेकर उत्साहत देखने को मिलावर ऐसे में राम लला के प्रांट प्रतिष्ठा समहरों के लिए जैपुर राजस्थान धर्मयात्रा महासंग को सीता रसोई आयोध्या की तरफ से जिम्मेदारी दी गई है जैपुर से राम मंदर प्रांट प्रतिष्ठा भंडारे के लिए 2000 तेल के पीपे बिजवाये जा रहे हैं इसको लेकर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा से धर्मयात्रा महासंग के पताधिकारियों ने मुलाकात भी की है एक लाख सादो सुत्यों का राम भक्तों का वहां बंजारा एक लाख लोगों का पड़े जो पैचाली से साड़ी चलेगा और गास्तार में धर्मयात्रा महासंग को यह दाइची दिया है वहां 2000 पीपे बेज रहे हैं 31 तारिक को बेजने का शुदूल बरार है तो उसकी पर्वी से निके हधियर जिला करके इनके दुआरा महां बेजने का एक अधिक बहुत भीरवारा में बीजेपी पारशद ने आत्मत्या की कोशिश किया आत्मत्या की कोशिश से पहले पारशद ने खुद का वीडियो बनाया वीडियो में पारशद ने कुछ लोगों पर धंकाने और प्रताडित करने का आरोप लगाया है पारशद ने भगत सेन और उनके परि फिलहाल बीजेपी पारशत उदेलाल की तबिया खराब होने के चलते जिलास्पताल में भरती किया गया है बनाने के लिए मेरे पर जो आरोप लगा है मैं इसे आज अटास होके मैं अपने जीवन लिला सवाप्त कर रहा हूं और मेरे मौत की जम्यदार भगजी शेन और उनके दोनों लड़के हैं परदीब जी सिंग्वी जो की कंचन बेकर्स के मलिक है प्रजान करने की जो को प्रदीब जी और भगज्गी जो वह अतना प्रशान कर दिया है और निर्मल जी और परदीब जी गूमापिया है इन्हों ने मेरों को फर्जी तरीके से जो काम बताई है वो मैं नहीं कर पाई इसके करना आज सुछने मिली के पार्षद उदलाल तेली ने जेर खाकर आतमत्य का प्रयास किया जिस पर हुस्पिटल पहुंचे पार बैंदनी के स्तिति में है नहीं पार्षद द्वारापूर में रिपोर्ट पेस की थी जिसमें बगत सेन और प्रदीब जी पर आरोप लगाया गया था कि इन्होंने मेरे छवी खराब करने कोशिश की है और मुझे धंकाया है काली गलोज की है जिस पर पुलिस ने कारवाई करते हैं उनके पाबंदी के कारवाई कर दी थी आज की गटना में कुछ एक वीडियो सामने आ रहा है जिसमें वो कोई बट्टे साब किया जाना और अवेद पट्टे की डिमांड किया जाना है इस तरह को जानकर्यारी है जब वो बैयान दने के सिती में आएंगे उनसे बै कर दोर में जिला पर